Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज जैसा कि आप लोगों को सुनने में आ रहा है कि वन से लेके क्या है ट्वेल्थ तक का क्या क्या योग्यता होगा, उसका क्या है कल बहुत ही बड़ा पीडीएफ हम लोग को दिया गया है, जो कि पंद्रह से सोलह पेज का पीडीएफ है। तो मैं उसको क्या सोची हूँ कि हर वीडियो वाइज आपको उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या रखा गया है वो मैं बता दूँ। तो जैसा कि आप लोग जान सुनने में आ रहा था कि क्या था कि वन से फाइव तक में हो सकता है बीएड वाले को वैलिड नहीं किया जाए, लेकिन कल के पीडीएफ से हम लोग को ये पता चल गया कि वन टू फाइव के लिए क्या है बीएड वाले भी एलिजिबल है, लेकिन उनको क्या किया जाएगा, अगर ज्वाइनिंग होता है तो उसका दो साल के अंदर क्या करना होगा, छः मंथ का ब्रिज कोर्स करना होगा उनको बस। लेकिन बीएड वाले को भी क्या है वन टू फाइव में वैलिड किया गया है। लेकिन उसको बताने से पहले मैं आज के न्यूज़पेपर के बारे में भी थोड़ा आपको बता दूं। जैसा कि क्या हुआ है कि आज के न्यूज़पेपर के माध्यम से हम लोग को ये पता चला है कि नियोजित शिक्षक चाहे सीटेट बीटेट एसटेट क्वालिफाई हो, सभी की तरफ से क्या हुआ है पटना हाई कोर्ट में इसके खिलाफ क्या किया गया है, केस याचिका दायर कर दिया गया है। लेकिन अभी क्या है कि वन टू अभी हम लोग का सोलह या अठारह जून तक क्या है समर वेकेशन का छुट्टी है हाई कोर्ट में, तो जो होगा उसके बाद ही होगा। देखते हैं उसको हाई कोर्ट खारिज करता है या इस पे स्टे लगाता है। होने का तो कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर क्या है जो फ्रेश कैंडिडेट है उनसे ज़्यादा बौखलाए हुए नियोजित शिक्षक है, वो लोग एग्जाम नहीं देना चाहते हैं। वो क्या चाहते हैं कि उनको ऐसे ही राजक्रमी का दर्जा दे दिया जाए। तो देखते हैं क्या होता है। अब मेरे आपके चाहने से तो कुछ होने वाला नहीं है, लेकिन आज हम लोग मेनली बात करेंगे कि कक्षा वन से फाइव के लिए अगर जो सामान्य शिक्षक बनना चाहते हैं तो उनका क्या-क्या योग्यता होना चाहिए, तो आज हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो देखिए पॉइंट नंबर वन क्या होना चाहिए, उसमें बहुत तरह का पॉइंट बना के दिया हुआ है, तो उसी को मैं क्या हो शॉर्ट में आपको बताने का कोशिश कर रही हूँ। तो क्या होना चाहिए, एक तो इंटर होना चाहिए, वो भी फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। उसके बाद क्या है डीएलएड होना चाहिए, दो वर्षीय डीएलएड होना चाहिए। तो ये तो पहले से ही वैलिड थे, जो कि डीएलएड किए हैं वो वन टू फाइव के लिए वैलिड है। तो पहला कंडीशन तो ये हो गया। फिर नेक्स्ट क्या है, इंटर फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ होना चाहिए, उसके साथ साथ फोर वर्षीय डीएलएड होना चाहिए। तो ये लोग भी हैं जो वन टू फाइव में फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद है ग्रेजुएशन प्लस बीएड। तो यहाँ देखिए ग्रेजुएशन है जो ऐसा नहीं है कि जो हम लोग क्या है मेनली कॉलेज पे करते हैं वही ग्रेजुएशन होता है। जो बीटेक कर रहे हैं, बीटेक, बीई, बीकॉम, ये सारे क्या हुए ग्रेजुएशन, इनको भी क्या बोला जाता है, स्नातक डिग्री है। यानी कि जो बीटेक और बीई और बीकॉम भी किए हुए हैं उसके साथ साथ बीएड अगर उन्होंने किया है तब भी वो क्या है इसके लिए वन टू फाइव के लिए वैलिड है। लेकिन यहाँ पर क्या बोला गया है कि जिन्होंने बीएड किया है, यहाँ जिन्होंने डिप्लोमा किया है उनके लिए नहीं, लेकिन जिन्होंने क्या किया है बीएड किया है उनको क्या किया जाएगा कि अगर आपका क्या होता है जॉब होता है तो उनको क्या है दो वर्ष के अंदर सिक्स मंथ का ब्रिज कोर्स करना होगा। और हाँ, ये ब्रिज कोर्स है जो ऐसा नहीं है कि आप लोगों को पहले करना है, ये गवर्नमेंट ही करवाती है और इस टाइम आपका सैलरी भी नहीं काटा जाता है। यानी कि जब भी आप ब्रिज कोर्स सरकार आपकी करवाएगी तो आपको क्या है, आपको सैलरी मिलते रहेगा, लेकिन आपको ब्रिज कोर्स कर क्या है छः मंथ का करवाया जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि आप लोग पहले से ब्रिज कोर्स करके रख लीजिए, क्योंकि अभी इसका कोई यूज नहीं है। ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कौन करवाएगा, गवर्नमेंट करवाएगी। तो इतना सारा क्राइटेरिया है जो क्या है वन टू फाइव के लिए है, और इतने सारे जो एलिजिबिलिटी हुए क्या है वन टू फाइव के लिए। कल मैं वीडियो लाऊँगी कि सिक्स टू एट के लिए क्या क्राइटेरिया है, उसके बाद नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ का भी क्राइटेरिया के बारे में मैं डिस्कस करूँगी। तो आज मैं आपको बस बताना चाहती थी वन से फाइव तक के लिए, और ये वन टू फाइव के लिए जिनको भी क्या है कन्फ्यूजन होगा उनका कन्फ्यूजन इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करते हैं, और अगर आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.